नमस्कार दोस्तों, Easy 2 Learn में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने जा रहे जा रहे हैं commutation. ठीक है दोस्तों, commutation ये Dc Machine का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक है। लगभग लगभग हर एग्जाम में इसके ऊपर से क्वेश्चन फ्रेम हो जाते हैं। तो आइए देखते हैं, आज हम देखेंगे commutation. सबसे पहले तो commutation किस तरीके से होता है ये हम डायग्रामेटिकली समझ लेंगे अच्छे से अच्छे से कि इसमें क्या क्या होता है, कैसे होता है, ये सब कुछ हम अच्छे से देख लेंगे। उसके बाद पॉइंट के ऊपर स्विच करेंगे। इसके जो थ्योरेटिकल पॉइंट मैंने आपको, आपको दूँगा मैं थ्योरेटिकल पॉइंट, सब उससे पहले हम समझ लेते हैं अच्छे से कि इसमें क्या होता है। तो देखिए ये, ये, ये है मेरा आर्मेचर कॉइल, कॉइल, ठीक है। अब ये है मेरा, ये है मेरा कम्यूटेटर सेगमेंट, कम्यूटेटर सेगमेंट, सेगमेंट, ठीक है। और ये है मेरे ब्रशेस, ये है मेरा ब्रश, ठीक है। अब ये ब्रश से कितना करंट कलेक्ट करता है एट ए टाइम, ये हमें देखना है। आप, हमने जनरे-, generator के वर्किंग प्रिंसिपल में या कम्यूटेटर में जब चालू था हमारा तब हमने देखा था कम्यूटेटर आर्मेचर वाइंडिंग से करंट कलेक्ट करता है, उसको एसी से लेके डीसी में कन्वर्ट करता है, फिर उससे ब्रशेस करंट कलेक्ट करते हैं और उसको हम यूटिलाइज करते हैं। अब देखिए ये आर्मेचर कॉइल है मेरी, मान लीजिए इससे जाने वाला करंट मेरा आई है, यहाँ से फ्लो होने वाला करंट मेरा आई है, ठीक है, और यहाँ से फ्लो होने वाला भी करंट मेरा आई है। क्यों सेम करंट होगा? वो इसीलिए मैग्नीट्यूड इसकी सेम क्यों होगी, क्योंकि एक ही generator में इसका, एक ही आर्मेचर में की एक ही कॉइल है, यानी कि एक ही सेम मटेरियल की, यानी कि एक ही generator की कॉइल है, इसलिए करंट भी कैसा होगा उसमें से, क्योंकि ईएमएफ इंड्यू होने वाला इंड्यूस, इंड्यूस होने वाला ईएमएफ जो है वो सेम रहेगा। वो ईएमएफ अगर सेम रहेगा तो करंट भी सेम रहेगा। लेकिन इन दोनों की जो डायरेक्शन है वो डिफरेंट रहेगी, एक दूसरे से अपोजिट रहेगी। क्यों अपोजिट रहेगी? ये एक एस पोल से होने वाला, एक एन पोल से होने वाला इंड्यूस ईएमएफ की वजह से फ्लो होने वाला करंट है, एक एन पोल की वजह से, एक एस पोल की वजह से, एक एन पोल की वजह से, इसलिए दोनों की डायरेक्शन जो है वो डिफरेंट है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से I current आ रहा है, यहाँ से I current आ रहा है, इस, इसका मतलब यहाँ से आई आ रहा है, यहाँ से भी आई आ रहा है। तो इस समेशन पॉइंट पे यहाँ पे आके करंट, इस, इस ब्रांच से जाने वाला करंट कितना रहेगा मेरा, टू आई रहेगा, क्योंकि आई प्लस आई टू आई। इसका मतलब इस टू पोर्शन में कम्यूटेटर के सेगमेंट टू में कितना करंट फ्लो होने वाला है, टू आई। इसका मतलब ब्रशेस क्या कर रहा है, कम्यूटेटर के टू नंबर के सेगमेंट को पूरा पूरा कवर कर रहा है। इसका मतलब ये कलेक्ट कितना करंट करेगा, टू आई करेगा ना, क्योंकि इसने टू नंबर के सेगमेंट को पूरा पूरा कवर किया है और ये टू नंबर के सेगमेंट में करंट कितना आ रहा है, टू आई, इसलिए ब्रशेस कितना करंट कलेक्ट करेंगे, टू आई। अब देखते हैं ब्रश को मैं थोड़ा, क्योंकि कम्यूटेटर जो है ये कम्यूटेटर वी वेलोसिटी से वी वेलोसिटी से रोटेट हो रहा है, वी वेलोसिटी से हमारा कम्यूटेटर रोटेट हो रहा है, ठीक है ना। इसकी वजह से ब्रशेस थोड़ा शिफ्ट हो गए। अब ब्रशेस की पोजीशन ये आ गई, ब्रशेस वन में थोड़ा सा जो है थोड़ा सा पोर्शन वन में आ गया, यानी कि ब्रशेस ने वन, वन कम्यूटेटर सेगमेंट का थो-, सेगमेंट का थोड़ा सा एरिया कवर कर लिया है। बाकी जो लार्ज अमाउंट ऑफ एरिया है वो टू कम्यूटेटर सेगमेंट का, यानी कि टू सेग-, दूसरे सेगमेंट का कवर किया हुआ है। तो इससे आने वाला मिलने वाला करंट भी है वो, वो टू आई ही रहेगा। देखिए कैसे रहेगा टू आई, ब्रश थोड़ा सा शिफ्ट होने के बावजूद भी टू आई मिलेगा। कैसे मिलेगा, मान लिए अभी देखिए वन में से भी मेरा करंट कलेक्ट होने वाला है, इसलिए मुझे ये भी कॉइल कंसीडर करनी पड़ेगी, क्योंकि पहले तो ये कॉइल, अ, वन, ये जो वन में से कोई भी करंट कलेक्ट, कलेक्ट नहीं कर रहा था ब्रश, इसलिए मैंने ये कॉइल कंसीडर नहीं की थी। लेकिन देखिए यहाँ पे जो वन थोड़ा सा पोर्शन जो है ब्रश का वो वन में आ गया, इसलिए ये पॉइंट भी करंट कलेक्ट करेगा, इसलिए इस कॉइल में से भी करंट कलेक्ट होगा। तो मान लीजिए यहाँ से मेरा आई फ्लो हो रहा है, ठीक है। अब देखिए इस पॉइंट से भी करंट कलेक्ट होगा मेरा, इस पॉइंट से भी करंट कलेक्ट होगा, इस, इसलिए ये कॉइल भी एक्टिव रहेगी। इसका मतलब ये जो है यहाँ से करंट फ्लो होने वाला आए रहेगा। अब देखिए इस पॉइंट पे आने के बाद यहाँ से आई फ्लो होगा, ठीक है ना, यहाँ से भी आई फ्लो होगा, ठीक है। अब इस पॉइंट पे आने के बाद करंट डिवाइड हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पे आई बाई टू जा रहा है और यहाँ पे आई बाई टू, यानी कि आधा आधा करंट इधर जा रहा है, आधा करंट इधर जा रहा है। इसका मतलब ये कॉइल में से फ्लो होने वाला करंट कौन सा रहेगा, आई बाई टू, बराबर आई बाई टू। अब मान लीजिए अब ये पॉइंट पे आके समेशन होगा, इधर से आई आ रहा है और इधर से आई बाई टू, यहाँ से आई बाई टू आ रहा है ना, I by two, I by two और आई क्या हो जाएगा, थ्री आई बाई टू। अब देखिए वन कम्यूटेटर सेगमेंट वन से कितना करंट कलेक्ट कर रहा है, आई बाई टू, ठीक है। ब्रशेस कितना कलेक्ट करंट, करंट कलेक्ट कर रहा है, आई बाई टू, और कम्यूटेटर टू सेगमेंट से कितना कर रहा है, three I by two, I by two plus three I by two, two I.
टू आई करंट कलेक्ट कर रहा है। अब देखेंगे कि और अगर ब्रश थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है, इसका मतलब कि आधा आधा शिफ्ट हो जाता है, थोड़ा थोड़ा होगा ना, थोड़ा थोड़ा शिफ्ट होगा ना, थोड़े थोड़े पोर्शन पे हम देखेंगे। पहले हमने पूरा टू देख लिया, उसके बाद थोड़ा सा पोर्शन वन में है, ज़्यादातर पोर्शन टू में है, बाद में बाद में एक डायग्राम में हम देखेंगे आधा आधा, उसके बाद में देखेंगे कि थोड़ा सा टू में है, बाकी पूरा पोर्शन वन में है, उसके बाद वन, ये सब हम अब अभी देखने वाले हैं। अब देखिए ब्रशेस की पोजीशन फिर से शिफ्ट हो जाती है। अब देखिए ब्रशेस का आधा पोर्शन जो है वो मेरा वन, वन सेगमेंट में है और आधा पोर्शन जो है मेरा वो टू सेगमेंट में है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से कौन सा, सॉरी यहाँ से कौन सा करंट मेरा पास होगा, आई, ठीक है ना। अब यहाँ से, यहाँ से कौन सा करंट फ्लो होगा मेरा, आई, ठीक है। अब देखिए आई इस पॉइंट पे जो है वो टोटली यहाँ से भी, अगर यहाँ से आई फ्लो हो रहा है तो इधर जाने के लिए उसको इस कॉइल का रिसीविंग पॉइंट देखिए, इस कॉइल का रिसीविंग पॉइंट यहाँ पे आ गया और इस इधर का जो एक पॉइंट है यहाँ पे आ गया। इसका मतलब करंट इन दोनों पॉइंट में से ही जाने वाला है, ठीक है ना। करंट जो है वो इन दोनों पॉइंट में से ही जाने वाला है, इसीलिए यहाँ से डायरेक्ट करंट इस साइड में नहीं जाएगा, इस कॉइल से फ्लो होने वाला करंट वो इज इक्वल टू जीरो होगा, क्योंकि इसको रिसीविंग पॉइंट दोनों, दोनों भी यही है। रिसीविंग पॉइंट या एंडिंग पॉइंट जो भी पॉइंट आप पकड़ोगे वो दोनों में से कौन सा भी पॉइंट पकड़ोगे अगर, तो वो दोनों पॉइंट ये है, उस पॉइंट को कौन सा करंट आ रहा है, आई, इसीलिए यहाँ से भी आई फ्लो होगा। यहाँ से कौन सा करंट जाने वाला है, आई, इसीलिए यहाँ से भी I current flow होगा। और देखिए आधा पोर्शन जो है वो वन में है, आधा पोर्शन जो है टू में है, किसका, ब्रशेस का, इसीलिए ब्रश कौन सा करंट, ब्रश कौन सा करंट लेगा, टू आई लेगा ना, ये एक आई हो गया और ये एक आई, इसलिए two I brush current collect करेगा, ठीक है। यानी कि करंट की रिक्वायरमेंट्स देखिए सेम है, टू आई करंट ब्रश तो टू आई ही कलेक्ट करेगा, लेकिन जो फ्लो होने वाला कॉइल में से करंट है, आर्मेचर कॉइल में से जो फ्लो होने वाला करंट है वो थोड़ा as, as requirement to brushes collecting वो चेंज होते रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं ब्रशेस की पोजीशन। अब देखिए वन में ज़्यादा ब्रशेस की पोजीशन है, पोजीशन ब्रश, ब्रश ने एरिया जो है वन सेगमेंट का ज़्यादा कवर किया है, टू का कम किया है, ठीक है। अब क्या होगा देखते हैं, इसमें से कौन सा जाएगा करंट मेरा, आई, और इसमें से भी आई, ठीक है। अब, अब देखिए इस पॉइंट में आकर इस पॉइंट में आकर मेरा करंट डिवाइड हो जाएगा। यहाँ से कौन सा जाएगा, सेम जो मेरी दूसरी फिगर थी उसके हिसाब से टू आई बाय टू, ठीक है। और यहाँ से जाने वाला करंट आई बाय टू, यानी कि इस कॉइल में से करंट कौन सा फ्लो होगा, आई बाय टू, ठीक है। यहाँ से भी आई बाय टू, यहाँ से आई बाय टू अगर हो गया मेरा, तो यहाँ से आने वाला करंट जो है वो आई है, और यहाँ से जाने वाला करंट मेरा क्या रहेगा, three I by two, three I by two. अब देखिए ब्रश कितना करंट, करंट कलेक्ट करता है, यहाँ से आने वाला थ्री आई बाई टू और यहाँ से आने वाला आई बाई टू, इसका मतलब यहाँ से करंट कितना कलेक्ट होगा, टू आई होगा, यानी कि करंट हमें सेम ही मिल रहा है, सिर्फ कॉइल में का करंट चेंज हो रहा है। अब तीसरी पोजीशन देखते हैं। देखिए तीसरी पोजीशन में जो ब्रश का एरिया है वो टोटली कवर किया है वन सेगमेंट को, जो एरिया है टोटली कवर किया है वन सेगमेंट को, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से जाने वाला करंट सेम आई रहेगा मेरा। अब इसका, इसका receiving point brush, brush receive ही नहीं कर रहा है इस पॉइंट से, तो इसलिए इसमें से करंट कलेक्ट होगा ही नहीं, इसमें से करंट कलेक्ट नहीं होगा, इसीलिए ये कॉइल में से करंट कलेक्ट होगा, इसमें से भी आई मेरा फ्लो होगा। अगर मेरा करंट इन दोनों में से यहाँ से मेरा आई आ रहा है, यहाँ से भी मेरा आई आ रहा है, तो इस पॉइंट पे सम होके कितना मिलेगा मुझे, टू आई मिलेगा, टू आई, यानी कि ब्रश कितना कलेक्ट करेगा, टू आई करंट। ये तो था हमारा commutation. इस तरीके से ब्रश कम्यूटेटर से, ब्रश जो है कम्यूटेटर से करंट कलेक्ट करता है, इस तरीके से चेंजेस आते हैं कॉइल में, ठीक है। अब देखिए ये कम्यूट, ये होगा हमारा commutation. इसका थोड़ा सा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यानी एग्जाम्पल, उससे आपको अच्छे से और भी समझ में आ जाएगा। अगर देखिए मेरा ये, ये जो करंट है ये ट्वेंटी एम्पियर है, ये मेरा ट्वेंटी एम्पियर है, ये जीरो तक आएगा, जीरो तक आएगा, यानी कि यहाँ पे, यहाँ पे कितना है मेरा minus twenty, minus twenty ampere, ठीक है ना। हमने देखा था ना ई एम एफ इंड्यूस होता है तो अल्टरनेटली होता है ना इस तरीके से, और, आ, और हमारा कम्यूटर उसको डीसी में कन्वर्ट करके देता है इस तरीके से, ठीक है। तो पहले ट्वेंटी, पॉजिटिव ट्वेंटी एम्पियर था तो वो पहले आएगा टेन पे, उसके बाद टेन एम्पियर पे, उसके बाद जीरो एम्पियर पे, उसके बाद माइनस टेन एम्पियर पे, उसके बाद ट्वेंटी एम्पियर पे, इस तरीके से आएगा ना। पहले जीरो होगा उसके बाद में ट्वेंटी होगा, सॉरी माइनस ट्वेंटी होगा। यही होता है हमारा कम्यूट, commutation, ब्रशेस की शिफ्टिंग, यानी कि ब्रशेस जो कम्यूटेटर से कलेक्ट करता है हाँ, करंट, उसके वजह से आ, वो, वो करंट कलेक्ट करता है ब्रशेस, उसको ही हम commutation कहते हैं। अब ये commutation में क्या होता है, मैं फिर से वो वो डायग्राम के ऊपर जाऊंगा जो हमने देखी थी। उससे पहले यहाँ पे देख लीजिए 20 एम्पियर प्लस पॉजिटिव 20 एम्पियर से माइनस ट्वेंटी एम्पियर तक जाने के लिए उसको ज़ीरो होना पड़ता है, उसके बाद ही निगेटिव होता है। तो ठीक है, अब हम जाते हैं वो डायग्राम पे जो हमने इससे पहले थोड़ी देखी थी, स्पार्क कहाँ प्रोड्यूस होता है वो हम देखेंगे। अगर मान लीजिए यहाँ से यहाँ से भी आ, समझ लीजिए यहाँ से टेन एम्पियर करंट आ रहा है और यहाँ से भी टेन एम्पियर करंट आ रहा है, ठीक है। हाँ, यहाँ से ब्लड ब्रश कलेक्ट कर रहा है। समझ लीजिए यहाँ पे हमें तो मिलना चाहिए ट्वेंटी एम्पियर मिलना चाहिए। अगर हमें पंद्रह एम्पियर, अगर ये लॉसेस की वजह से ये तो ये तो हमारा समझ लीजिए पॉजिटिव हो गया, इससे होने वाला निगेटिव करंट हो गया। हाँ, अगर अगर समझ लीजिए, क्योंकि डायरेक्शन दोनों की अपोजिट है, अगर समझ लीजिए यहाँ पे हमें ट्वेंटी एम्पियर मिलना चाहिए, लेकिन ये कलेक्ट पंद्रह एम यहाँ से पंद्रह एम्पियर ही मिल रहा है, पंद्रह एम्पियर, तो पाँच एम्पियर ये जो है वो स्पार्क की वजह से स्पार्क में जाएगा, स्पार्क से कलेक्ट करेगा ब्रश जो है वो पाँच एम्पियर, क्योंकि रिक्वायरमेंट कितनी है टू आई की, यानी ट्वेंटी एम्पियर की रिक्वायरमेंट है, उसको तो फुलफिल करना ही है ट्वेंटी एम्पियर, लेकिन मुझे कंडक्टिंग पाथ से जो मिल रहा है वो सिर्फ फिफ्टी एम्पियर ही मिल रहा है, तो पाँच एम्पियर करंट कहाँ से कलेक्ट करेंगे, ये स्पार्क से कर, कलेक्ट करेगा। यहाँ पे स्पार्क प्रोड्यूस होगा क्योंकि ये शॉर्ट सर्किट टाइम होगा, ठीक है, ये ये सॉरी ये यहाँ पे शॉर्ट सर्किट होगा क्योंकि पॉजिटिव निगेटिव शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, इसलिए ये स्पार्क से कलेक्ट करेगा। ये प्रोसेस अगर ये one brush one brush sorry segment one से लेकर टू तक जाने के लिए हमने जो प्रोसेस देखी थी, ये चार पांचों डायग्राम हमने देखी थी, क्या हो गया था पहले इसमें मेरा ब्रश क्या था, टोटली टू टू सेगमेंट को कवर कर रहा था, एरिया ऑफ टू को कवर कर रहा था, लेकिन लास्ट में अंत में टोटली वन को ही वन को ही कवर कर रहा था। इस ये जो ब्रश शिफ्टिंग की प्रोसेस है ये विद इन टाइम होती है, यानी कि स्पार्क जो स्पार्क प्रोड्यूस होता है, ये अगर पॉजिटिव से निगेटिव जाने वाली प्रोसेस जो होती है वो विद इन टाइम होता है, अगर होता है तो उसी को हम सक्सेसफुल commutation कहते हैं, उसी को हम सक्सेसफुल commutation कहते हैं। वो नहीं तो ये अनस अगर टाइम के बाहर चला जाएगा तो वो अनसक्सेसफुल commutation होगा। अब देखिए अगर विद इन टाइम है, अगर टाइम के अंदर है, अगर देखिए टाइम के अंदर है, टाइम के अंदर अंदर हमारा commutation हो रहा है तो उसको बोलेंगे हम लीनियर commutation, लीनियर commutation.
लीनियर commutation. अगर ये टाइम में नहीं हो रहा है, समझ लीजिए इस तरीके से, सॉरी, इस तरीके से वेव लेते हुए अगर ये कंप्लीट कर रहा है तो ये क्या कहलाएगा, non linear commutation, non, non linear commutation. ये हमें नॉन लीनियर commutation देखिए ना, इसको वेव बनाते हुए जाने में टाइम पीरियड जो है वो ज़्यादा लगेगा, ठीक है ना। ये जो टाइम पीरियड, इसको हम क्या कहते हैं, टीसी, टीसी यानी टाइम पीरियड, टीसी ये टाइम पीरियड। किसका टाइम पीरियड, commutation का। commutation टाइम के अंदर अगर होता है, हमारा commutation जो है वो टाइम के कम्यूटेटिंग टाइम के अंदर अगर होता है तो वो लीनियर commutation हो जाएगा और वही हमारा आइडियल commutation भी रहेगा या फिर रिक्वायर्ड commutation भी रहेगा। वही हमें चाहिए टाइम पीरियड के अंदर ही। अगर जो टाइम पीरियड के अंदर नहीं होता है वो नॉन लीनियर commutation होगा। हमें मशीन में कौन सा commutation चाहिए, लीनियर commutation चाहिए। तो आइए इसके कुछ थ्योरेटिकल पॉइंट देख लेते हैं और उससे ये थ्योरेटिकल पॉइंट हमने जो अभी, अ, डायग्रामेटिकल समझ के लिए है उससे कंपेयर करके देखते हैं। As, as conductor pass out from the influence of N pole and either of S pole the current in them reverse. मैंने बोला था ना, वो एक करंट की डायरेक्शन हमने आई ली थी और एक करंट की डायरेक्शन इस साइड से आई ली थी। वो क्यों होता है? क्योंकि एक एन पोल से रिलेट होता है और एक एस पोल से रिलेट होता है, इसीलिए इन, इन उनकी डायरेक्शन जो है वो रिवर्स होती है। This reversal of current take place along the magnetic neutral axis. Magnetic neutral axis क्या है हमारे? M N A. Magnetic neutral axis क्या है? एम एन ए एक्सिस और the brush axis, that is when the brush span and hence the short circuit that particular coil. Short circuit होता है, शॉर्ट सर्किट होता है, इसीलिए तो स्पार्क प्रोड्यूस होता है कि नहीं हमारा। Particular coil under the reversal of the current through it. इसकी वजह से, अ, किसकी वजह से स्पार्क होता है? क्यों-, क्योंकि करंट रिवर्सर हो जाता है, उसकी वजह से हमारा स्पार्क प्रोड्यूस होता है। This process by क-, अ, this process by which current in short circuited coil is, is reverse while is reverse while it cross the M N A, it cross the M N A magnetic neutral axis is called commutation, is called commutation. ये जब टाइम के अंदर होता है, ये short circuit plus two minus जाने का प्रोसेस जो होता है वो विद इन अ टाइम के अंदर होता है, उसी को हम commutation कहते हैं। वही हमारा रिक्वायर्ड commutation होता है, ठीक है। The The brief period during the while during the while coil remain short circuit is known as the commutation time period. अभी अभी हमने देखा था commutation टाइम पीरियड किसे कहते हैं। देखिए डब्ल्यू बी क्या है हमारा, brush width in centimetre. Brush की विड्थ हमने किसमें ली है, सेंटीमीटर में। W M width of mica insulation, W M क्या है हमारा, width of mica insulation. V जैसे कि स्टार्टिंग में ही बताया था मैंने, वी क्या है, peripheral, peripheral velocity of the conductor segment in centimetre per second. Velocity का यूनिट क्या होता है, centimetre per second. Peripheral velocity, peripheral क्या है, जो आर्मेचर होता है उसका पेरिफेरी होती है, वो जितनी स्पीड से रोटेट कर रहा है कम्यूटेटर सेगमेंट, कम्यूटेटर सेगमेंट के साथ, क्योंकि कम्यूटेटर किससे अटैच होता है, आर्मेचर से, ठीक है ना। कम्यूटेटर आर्मेचर से अटैच होता है, इस, इसीलिए आर्मेचर की वेलोसिटी जितनी होगी उतनी ही वेलोसिटी किसकी होगी, कम्यूटेटर की, बराबर, ठीक है ना। इसीलिए पेरिफेरल वेलोसिटी ली है हमने। अब देखिए टीसी यानी कि टाइम पीरियड कितना होता है, कौन सा time period, commutation time period. TC यानी commutation time period, commutating time period, commutating time period हो जाएगा हमारा W B minus W M. W, W M, W B क्या है, ब्रश विड्थ, ठीक है ना। और डब्ल्यू बी क्या है, insulation width of mica, width of insulation of insulation किसका, माइका का, ठीक है ना। और ये वेलोसिटी we, ये, ये टाइम, कम्यूटेटिंग टाइम निकलने का, टाइम पीरियड निकालने का हमारा फॉर्मूला हो गया। ये फॉर्मूला हमें न्यूमेरिकल में बहुत काम आएगा, क्योंकि commutation, कम्यूटेटिंग टाइम पीरियड हमें निकालना पड़ेगा, इसीलिए ये, ये हमें बहुत काम में आएगा। डब्ल्यू बी यानी ब्रश ऑफ विड्थ ये दिया हुआ होगा, और mica of mica insulation, insulation की भी विड्थ हमें दी हुई होगी, तो उससे हम कम्यूटेटिंग टाइम निकाल सकते हैं। ये हमारा time period, commutating time period निकालने का फॉर्मूला होगा। तो आज हमने देखा commutation, तो ये तो था हम, हमारा commutation किस तरीके से होता है, आज हमने समझ लिया है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों को ठीक से समझ में आ गया होगा। अ, कल हम देख, कल हम देखेंगे कि methods of improving the commutation, commutation को किस तरीके से इम्प्रूव करते हैं, ये हम कल के लेक्चर में देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।